Hello friends, मैं आपका गार्डनर दोस्त दीप और आप देख रहे हैं मेरी चैनल पे जो है हैप्पी गार्डनिंग। आज मैं आपसे इस खूबसूरत riyo plant के बारे में बात करना चाहूँगा। तो इस प्लांट की स्पेशलिटी अगर आप देखना चाहेंगे तो इसकी आगे की लीफ है वो ग्रीन है और पीछे से आप देखेंगे तो ये पर्पल लगती है और इसकी यही खासियत मुझे बहुत पसंद है। और ये एक सुंदर इंडोर तो आप कह ही सकते हैं, ये इंडोर plant भी चल जाता है, लेकिन इसको ऐसी जगह रहे जहाँ थोड़ी देर धूप आती हो। और इसकी ये एक सिंपल वैरायटी है और इसमें एक ट्राई कलर भी रियो आता है। वो अभी तो मेरे पास नहीं है, लेकिन जब मैं लेके लेके आऊँगा तो उसका वीडियो भी आपको ज़रूर दिखाऊँगा। वो इसमें, उसमें ट्राई कलर रियो में वाइट का भी वेरिएशन आता है जो बहुत ही सुंदर लगता है। और इस riyo plant को लगाए हुए मुझे एक हफ्ता ही हुआ है, लेकिन ये बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। और मैं इसको नर्सरी से भी लाया था और ये तब इतना बड़ा नहीं था, लेकिन एक, एक हफ्ते में ये अच्छा ग्रो कर रहा है क्योंकि इसमें मैंने लिक्विड फर्टिलाइजर भी डाला था। मैं शायद दो प्लांट लाया था और, और उसमें से पब निकले हुए थे, इसलिए ये चार हो गए हैं। और मैंने पब निकाल के भी उसको साइड में लगा दिया है, वो भी अच्छी तरह से चल रहे हैं मेरे पब्स। और आप देख सकते हैं इसमें इतनी जगह खाली थी तो उसमें मैं एक सुंदर पिंक कलर का पोर्चुला का भी लगा दिया है, जो भी अच्छा हुआ ग्रो कर रहा है। और आप देख सकते हैं कि इसकी soil कितनी मॉइस्ट है और इसमें मैंने गोबर की खाद भी डाली हुई है, आप देख सकते हैं। और इसको वेल ड्रेन soil भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आपके पास ये हो तो इसको डायरेक्ट सनलाइट में तो बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, इससे इसका वेरिएशन बिगड़ जाता है और इसकी पत्तियाँ हैं वो जल जाती हैं और ये अच्छी तरह से ग्रो नहीं कर पाता। और दूसरी बात ये कि इसको आप वाटर बॉटल से स्प्रे भी करना चाहिए, क्योंकि इसको ह्यूमिडिटी वाला इन्वायरमेंट बहुत ही अच्छा लगता है और ये वाटर बॉटल से स्प्रे करने से बहुत ही अच्छी तरह ग्रो कर रहा है। और आप में इसमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये नॉर्मल रियो और ट्राई कलर रियो को तो बिल्कुल भी ओवर वाटरिंग पसंद नहीं है। और इसकी soil है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए और आपको इसमें हर हफ्ते या पंद्रह दिन में लिक्विड फर्टिलाइजर भी डालना चाहिए और एक महीने में आपको कॉम्पोस्ट भी डालना।